गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, लक्ष्य में आप सभी का स्वागत है। मैं एस के भारती आप लोगों को मैथ्स पढ़ा रहा हूँ और आज हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ रहे हैं। हम लोग पिछले लेक्चर में कॉम्प्लेक्स नंबर में हम लोगों ने अलजेब्रा ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर यानी जोड़, घटाव, गुना और भाग, ये कॉम्प्लेक्स नंबर का कंप्लीट कर चुके थे। तो सिर्फ थ्योरी हुआ था। आज हम लोग उससे रिलेटेड एक छोटा छोटा क्वेश्चन करके देखते हैं कि जोड़ कैसे करते हैं, घटाव कैसे करते हैं, गुना कैसे करते हैं और भाग कैसे करते हैं। एक छोटा सा क्वेश्चन है, मैं आपके सामने लाइव लेके चलता हूं और मेरे साथ साथ बनाएंगे, आप भी कॉपी लेंगे और मेरे साथ साथ बनाएंगे, ठीक जैसे मैं बना रहा हूं वैसे ही। हो सकता है आप मेरे से पहले बनाएं, मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, मेरे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग आप लेके चलिए जोड़ घटाव गुना भाग का। यहाँ लिखा है for Z one is equal to, Z one का वैल्यू दे दिया है four plus three I and and Z two is equal to, Z two is equal to two minus three I. उसके बाद बोलता है ऑब्टेन्ड, ऑब्टेन्ड पहला ए नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है Z one plus Z two निकालिए, Z one plus Z two निकालिए। बी नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है Z one minus Z two निकालिए, ठीक है। सी नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, Z one into Z two निकालिए, ठीक है। डी नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है Z one by Z two निकालिए, ठीक है। तो ये चार क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करेंगे, ठीक है। कौन कौन है? Z one plus Z two, Z one minus Z two, Z one into Z two, Z one by Z two. एक तरह से वही हुआ कि कॉम्प्लेक्स नंबर में सर दो कॉम्प्लेक्स नंबर को जोड़ना, दो कॉम्प्लेक्स नंबर को घटाना, गुना करना और भाग करना, यही चार क्वेश्चन है। तो पहले बेसिक्स क्वेश्चन को कैसे कंप्लीट करते हैं वो हम लोग देख लें। इसके पहले थ्योरी आपने देख लिया है, बहुत अच्छे से थ्योरी को समझ लिया है। अब थ्योरी के अकॉर्डिंग ही हम लोग एक न्यूमेरिकल कर लेते हैं ताकि एकदम को जो भी थोड़ा मोड़ा कंफ्यूजन बचा होगा वो भी एकदम क्लियर हो जाएगा। तो चलिए तो टॉपिक पे आते हैं, सॉल्यूशन कैसे करेंगे हम लोग। ठीक, तो सबसे पहले हम लोग के पास Z1 दिया हुआ है, लिख दीजिए Z1 is equal to four plus three I, ठीक है। Z2 is equal to दिया हुआ है टू माइनस थ्री आई, ये हमारे पास है। अब हमें कहता है कि सर सबसे पहला क्वेश्चन ए दिया है और ए का मान निकालने बोल रहा है Z1 plus Z two के लिए। तो आप एक काम कीजिए, Z1 का मान दिए हुए हैं फोर प्लस थ्री आई, फिर प्लस कर देंगे, उसके बाद हो जाएगा ब्रैकेट घेर दीजिएगा तो और बेटर लगेगा, two minus three I, correct. अब मैं इसको थोड़ा सॉल्व कर देता हूं, तो हो जाएगा four plus three I plus Two minus three i, correct. अब देखिए दो कांस्टेंट वैल्यू है और दो इमेजिनरी वैल्यू है, यानी रियल पार्ट को अलग जोड़ दीजिए, इमेजिनरी पार्ट को अलग जोड़ दीजिए। रियल पार्ट जोड़िएगा कितना हो, चार प्लस दो छः हो जाएगा। लेकिन इमेजिनरी पार्ट अगर गौर से आप देख रहे होंगे तो इमेजिनरी पार्ट में प्लस थ्री आई है और माइनस थ्री आई है। तो आप बोलिएगा, बिना बोले ही आप कहिएगा, अगर आप इसको काट दीजिएगा तो ज़्यादा बेटर होगा सर, क्योंकि दोनों कट रहा है और हमारे पास इमेजिनरी पार्ट कट जाने की वजह से सिर्फ रियल पार्ट बचता है और यही मेरा आंसर हो जाना चाहिए और यही मेरा आंसर हो भी जाएगा। तो ए नंबर क्वेश्चन बहुत अच्छे से बना। कभी भी कोई दो कॉम्प्लेक्स नंबर को कैसे जोड़ते हैं आपके सामने दिखा। बी नंबर क्वेश्चन पे बात करते हैं। आइए बी नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। बी नंबर क्वेश्चन कहता है कि हमें दो कॉम्प्लेक्स नंबर को घटाना है, Z one minus Z two निकालना है। कैसे कीजिएगा? तो Z one minus Z two के लिए कैसे कीजिएगा, Z one minus Z two, जैसे हम Z one minus Z two बात बोलते हैं इसका मतलब दो कॉम्प्लेक्स नंबर को घटाना है। पहले जेड वन है इसलिए जेड वन लिखिएगा, फोर प्लस थ्री आई ये हो गया, फिर घटाव देंगे, फिर जेड टू का मान कितना हो जाएगा, टू माइनस थ्री आई। अगर आप गौर से देखें तो घटाव में यहाँ साइन मैंने दे दिया है। देखिए ब्रैकेट देने का फायदा यहाँ क्या हुआ, अगर हम ब्रैकेट नहीं देते ना तो ये माइनस जो है ना बेकार हो जाता, माइनस सब में गुना होता है अलग सेपरेटली, इसलिए ब्रैकेट दे के कीजिएगा तो ज़्यादा बेटर होगा, अच्छा लगेगा और गलती होने की संभावना एकदम खत्म। फोर प्लस थ्री आई, अब माइनस से गुना कीजिए तो माइनस टू, ठीक है, और minus minus plus three i. अगर आप सॉल्व करेंगे, अब देखते हैं, देखिए रियल पार्ट यहाँ चार है और यहाँ माइनस दो है। अगर आप इनको सॉल्व करते हैं, चार में से दो जाएगा, दो बचेगा। इमेजिनरी पार्ट दोनों प्लस के फॉर्मेट में तो कटने का तो उम्मीद नहीं है, दोनों को जोड़ देते हैं, प्लस तीन और तीन सिक्स छः आई यानी सिक्स आई। यहाँ जो Z one minus Z two निकलेगा, यानी यहाँ लिख सकते हैं Z one minus Z two is equal to two plus six i, और यही हमारा आंसर कहलाएगा। इससे आगे आगे सॉल्व नहीं हो सकेगा क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स नंबर के फॉर्म में आ चुका है। तो इस तरीके से दूसरा क्वेश्चन आपने बनाया। पहला question Z one plus Z two था, दूसरा question Z one minus Z two था, ठीक, ओके। आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन हमारे पास Z one into Z two है, Z one into Z two है। Sir Z one into Z two का मतलब हो गया, सी नंबर क्वेश्चन यहाँ बनाते हैं, Z one into Z two का मतलब दो कॉम्प्लेक्स नंबर को मल्टीप्लाई करना है। अब दो कॉम्प्लेक्स नंबर को मल्टीप्लाई करने का मतलब क्या होता है, सुनिए। जैसे मान लिया कि मेरे पास दो कॉम्प्लेक्स नंबर कौन कौन है, एक जेड वन का मान फोर प्लस थ्री आई, यहाँ लिख देंगे four plus three i multiply with two minus three i. अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करता हूं तो मल्टीप्लाई एकदम जनरल होता है, जैसे आप गुना करते हैं वैसे कीजिए, बाद में देखा जाएगा इसका वैल्यू क्या आएगा।
चार से गुना करेंगे इन दोनों में, चार दुना आठ हो जाएगा। उसके बाद चार से माइनस में माइनस चार गुना तीन, चार तिया बारह आई हो जाएगा। उसके बाद प्लस थ्री आई को इन दोनों में गुना करते हैं तो फिर होगा प्लस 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 हो जाएगा और तीन दुना सिक्स आई हो जाएगा। अच्छा प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तीन तिया नाइन आई हो जाएगा, है ना? सर अगर आप ऐसा कहते हैं तो आप यहाँ देखिए आपके अनुसार से क्या आंसर होगा। आठ, आ, ये रियल नंबर है और ये इसमें देखिए, रुकिए एक मिनट, यहाँ देखिए गुना कैसे गलती हो गया ना, ऐसे ही ध्यान देना है। तीन गुना तीन नौ, आई गुना आई, आई स्क्वायर होगा, इस बात को आप भूल गए। यहाँ three I minus nine square होगा क्योंकि प्लस माइनस माइनस हो गया। अब यहाँ रुकिए, पहले रुकिए, अब एक बात बताइए सर, ठीक है, कि अगर आप आई स्क्वायर का मान जानते हैं तो बहुत अच्छा बात है, बहुत बार आप आई स्क्वायर का मान लिखेंगे, यहाँ ब्रैकेट घेर के लिख सकते हैं आई स्क्वायर बराबर फॉर्मूला होता है माइनस वन। पहले बार बहुत बार आप बना चुके हैं, पीछे बहुत बार पढ़ चुके हैं, ठीक है, आयोटा का स्क्वायर माइनस वन होता है। अब आते हैं सॉल्व करते हैं, यानी एट माइनस ट्वेल्व आई, ठीक है, twelve i plus six i, इसको भी सॉल्व कर देते हैं, बेटर रहेगा, ठीक है। तो आपके पास माइनस बारह आई में छह आई जाएगा तो छह आई कटा माइनस सिक्स आई बचेगा, ठीक। अब बताइए माइनस, अब देखिए नाइन इंटू आई स्क्वायर का मान माइनस वन होता है, माइनस वन से नाइन को गुना करेंगे तो और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, यानी हमारे पास कितना होगा एट, एट प्लस नाइन, ये नाइन प्लस में आ गया, माइनस सिक्स आई, और जोड़ेंगे नौ आठ सत्रह होता है, सेवनटीन माइनस सिक्स आई हो जाएगा। हम लोग निकाल दिए Z one into Z two का मान, Z one into Z two का मान सेवनटीन माइनस सिक्स आई आएगा। ठीक है सर, एकदम सही बनाए हैं सर आप, ठीक है, हमको लगता है हम सही बनाए हैं, बाकी आप भी कैलकुलेशन कीजिए, कहीं मिस्टेक होगा तो आप हमें इंडिकेट करेंगे। ऐसे इसका आंसर, मल्टीप्लीकेशन का आंसर आपके सामने हो गया। बहुत ईजी होते हैं सब क्वेश्चन, एकदम मजाक वाले क्वेश्चन होते हैं। अगर आप समझ रहे हैं तो बहुत आसानी से बना पाएंगे, नहीं समझ रहे हैं तो यही क्वेश्चन पहाड़ लगने लगेगा, इसलिए आप ये क्वेश्चन आप बना लिए। तीसरा क्वेश्चन है सर, चौथा question Z one by Z two. तो प्लीज एक बार Z one by Z two के लिए कॉपी जो हम थ्योरी बताएं उसको जाके देखिए। ये भागा देने वाला डायरेक्ट भागा, सब में तो जैसे है वैसे कर दिए, जोड़ना तो जोड़ दिए, घटाना तो घटा दिए, गुना करना तो गुना कर दिए, लेकिन भागा देने वाला में भागा नहीं दिया जाता है। आपको याद होगा नीचे में रेशनलाइजेशन का प्रोसेस करते हैं, याद आ रहा होगा? यस सर, सब याद आ गया। इसलिए कॉपी पीछे नोट्स बनाए होंगे, जरूर पलट के देखिए एक बार। चलिए यहीं पर से शुरू करते हैं, थोड़ा जगह है, इसको हम लोग यहीं पर से शुरू करते हैं। आइए दूसरा कलर का पेन ले लेते हैं हम लोग और हम लोग बनाने की कोशिश करते हैं यहाँ पर, ठीक। आइए चौथा डी नंबर बनाने जा रहे हैं।
चले डी नंबर जब क्वेश्चन बनाया जाए हमें पूछ रहा है Z one by Z two निकालो भाई, ठीक। तो जेड वन का मान ऊपर है तो जेड वन लिखा हुआ है फोर प्लस थ्री आई बटा में टू माइनस थ्री आई, यही है ना? हाँ सर यही तो है। अब हमने आपको बताया था डिवाइड के फॉर्मेट वाले क्वेश्चन को बनाने के लिए हमें रेशनलाइजेशन प्रोसेस करना होगा। रेशनलाइजेशन क्या होता है तो आप बहुत अच्छे से इन सब चीजों को जानते हैं। रेशनलाइजेशन जूनियर क्लासेस में बहुत बार आपको पढ़ाया गया था कि जो डिनोमिनेटर होते हैं, हर होता है उसके, ठीक है, एक साइड के साइन को चेंज कर देना। तो हम यहाँ इमेजिनरी के साइन को बदलते हैं, कितना हो जाएगा टू प्लस थ्री आई, तो जो नीचे है वही ऊपर से भी लिख दिया जाता है टू प्लस थ्री आई, ताकि दोनों को काटे तो कोई फर्क ना पड़े और मेरे पास जो वैल्यू है वही रह जाए। तो टू प्लस थ्री आई आ गया। अब सर गुना कीजिए, ऊपर वाला तो गुना करने आपको जैसे गुना किए थे वैसे गुना करना पड़ेगा, नीचे वाला का फॉर्मूला पे बैठाइए, ठीक है, A minus B into A plus B, बहुत आसानी से हो जाएगा, ए माइनस बी और ए प्लस बी। हाँ जी, चलिए तो हम सर थोड़ा आपके सामने एक स्टेप आगे बढ़ते हैं Z one by Z two के लिए। जैसे हम सॉल्व करेंगे तो देखिए चार दूना आठ, फिर प्लस चार तिया बारह आई, फिर हो जाएगा तीन दूना छः आई, ठीक है, और हो जाएगा प्लस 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 तीन तिया नाइन आई स्क्वायर, सही है, यहाँ तक तो ठीक लग रहा है सर, ठीक। नीचे में A plus B, A minus A plus B into A minus B, तो दो इसका होता है A square minus B square formula होता है, ए स्क्वायर का हो जाएगा टू का स्क्वायर, ठीक है, और माइनस थ्री आई का होल स्क्वायर, है ना। हाँ सर, अब इसको थोड़ा सॉल्व करते हैं। अब एक काम कीजिए, ये देखिए यहाँ पर आठ है, आई स्क्वायर का मान माइनस वन, तो यहाँ पर माइनस वन रखेंगे डायरेक्ट तो माइनस नाइन हो गया, और माइनस नाइन में आठ घटा दीजिए, ठीक, माइनस नाइन में अगर आठ घटा देंगे तो माइनस वन बचेगा, यहाँ माइनस वन डायरेक्ट लिख दिए। आप स्टेप थोड़ा तेज भागिए, हर स्टेप को दिखाने की जरूरत नहीं है, एकदम धीरे धीरे हम स्टेप सब कोई नहीं छोड़ रहे थे, लेकिन अब थोड़ा कैलकुलेशन में थोड़ा तेज बनिए, ठीक है। तो यहाँ स्क्वायर का मान माइनस वन रखे, माइनस वन माइनस नाइन हो गया, माइनस नाइन ये रियल नंबर है और ये भी रियल नंबर है, माइनस आई माइनस नाइन में प्लस आठ गया तो माइनस एक हो गया, हाँ सर हो गया। अब आते हैं, उसके बाद हो जाएगा प्लस बारह छः अठारह आई, अठारह आई हो गया, ठीक है। अब अठारह आई हो गया, डिवाइडेड बाय कर देंगे। अब देखिए दो का स्क्वायर हो जाएगा कितना, चार, और माइनस माइनस रहने दीजिए। ये देखिए यहाँ गौर से देखिएगा, माइनस आपके पास तीन तिया नाइन और आई का स्क्वायर नाइन आई स्क्वायर हो गया। चलिए लास्ट स्टेप है, उम्मीद है लास्ट स्टेप में आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। यहाँ देखिएगा Z one by Z two निकालने जा रहे हैं हम, तो आप नजर आएगा यहाँ पर ऊपर में तो माइनस वन प्लस अठारह आई आ गया सर, डिवाइडेड बाय देखिए आई स्क्वायर है, फिर आई स्क्वायर का मान माइनस वन होता है, है ना, तो माइनस वन अब यहाँ करेंगे तो कितना हो गया, ठीक है, माइनस वन से गुना करेंगे प्लस हो जाएगा और यहाँ नौ बचेगा, नौ चार तेरह होगा, यानी यहाँ हो जाएगा थर्टीन। इतना भी छोड़ सकते हैं, लेकिन थोड़ा इसको अलग अलग कीजिएगा तो रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर अलग अलग हो जाएगा। कैसे अलग अलग करेंगे सर? तो माइनस एक बटा में तेरह अलग हो गया, फिर माइनस एक बटा में तेरह प्लस एटीन बटा में थर्टीन आई, ऐसे। तो आप देख रहे होंगे कि रियल नंबर अलग कर दिए, इमेजिनरी नंबर अलग कर दिए, रियल नंबर अलग कर दिए और इमेजिनरी नंबर अलग कर दिए। ठीक है, माइनस एक बटा तेरह प्लस अठारह बटा तेरह एकदम सही आया है मेरा आंसर। आप किताब से थोड़ा मैच करा के देख रहे थे कि हम सही बनाए कि नहीं बनाए। ठीक है, तो आप जैसे जैसे मैंने प्रोसेस किया है एग्जैक्टली आप भी वैसे ही प्रोसेस कीजिए। ठीक है, क्वेश्चन एकदम आसान होते हैं, ये सब क्वेश्चंस में कोई दम नहीं है। धीरे धीरे और बड़े बड़े क्वेश्चनों पे जाएँगे हम लोग और आपको हम एक एक करके क्वेश्चन बनाने के लिए बोलेंगे। ठीक, चलिए एक दो क्वेश्चन और हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं। ठीक है, पेज जल्दी से नोट कीजिए, इस पेज को जल्दी से नोट कीजिएगा तो फिर नेक्स्ट पेज पे आते हैं हम लोग। एक क्वेश्चन और करते हैं हम लोग। एक क्वेश्चन मेरे पास है, आप इसको बनाने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चन क्या है देख लीजिए। ठीक है, क्वेश्चन दिया हुआ है if if Z बराबर एक कॉम्प्लेक्स नंबर है और इसका मान रूट अंडर में ऐसे दिया हुआ है। ठीक है, क्या दिया हुआ है, वन प्लस आई बटा में वन माइनस आई, बस ऐसे दिया हुआ है। ठीक है, क्या कह रहा है क्वेश्चन, if Z बराबर this then, then ठीक है, then then convert, ऐसे कन्वर्ट मत लिखिए, एक्सप्रेस लिखिए, then express, express it into A plus B I, A plus B I, A plus B I के फॉर्म में इसको एक्सप्रेस करना है। तो ए प्लस बी आई के फॉर्म में हमारा क्वेश्चन तो है नहीं, हमारा तो क्वेश्चन रूट अंडर के अंदर दो दो कॉम्प्लेक्स नंबर है, यानी सब मिला के सबको मतलब खिचड़ी बनाइए, चोखा बनाइए और ए प्लस बी आई के फॉर्म में ले आइए। कैसे बनाइएगा इस क्वेश्चन को सर, इसमें दो दो है। ठीक है, अब सोचिए, दिमाग लगाइए। ठीक है, थोड़ा सा अपना दिमाग लगाइए, I Q level आपका एकदम ठीक ठाक है, उम्मीद है आप इसको समझ पाएंगे। तो दिमाग लगाने से अचानक याद आया सर भागा वाला आप पढ़ाए थे, डिवाइड वाला, और डिवाइड वाला ही तो है, और डिवाइड वाला में सर रेशनलाइजेशन करना जरूरी होता है, करके देखते हैं। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ ये भी है कि रूट लगा हुआ है, रूट कैसे हटाएंगे हम लोग। तो खैर कोई बात नहीं, एक ही बार में पूरा क्वेश्चन सोच लीजिएगा कि हम कहीं एक के बारे में मतलब मुँह से बना लीजिएगा तो नहीं बनेगा। बनाने के लिए आपको कलम कॉपी उठाना होगा, एक बार कोशिश करना होगा, गलत या सही जो भी आपको लगता है वो बनाने की कोशिश करनी होगी। जब आप बनाने लगिएगा अपने आप रास्ता खोलना शुरू होता है। इस बात को मैं बहुत बार आ, मेंशन किया हूँ अपने गणित बनाते समय। लगता है कि क्वेश्चन नहीं बनेगा, एक दो स्टेप सोच लेते हैं, उसके बाद आगे का रास्ता दिखता नहीं है और हम लोग क्वेश्चन वहीं छोड़ देते हैं, नहीं बनेगा ऐसा कहकर, ठीक है। लेकिन जैसे ही मैं उस स्टेप को कॉपी में यूज करता हूँ तब रास्ता खुलने लगता है, अच्छा इसके बाद तो ये कर ही सकते हैं। तो यही बात मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि अभी हम लोग मुंह से देख लिए रेशनलाइजेशन करेंगे, रेशनलाइजेशन करेंगे तो ठीक है ऊपर वाला तो कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन, लेकिन रूट अंडर वाला कन्वर्ट नहीं होगा, कैसे होगा? तो यहाँ पर आप अगर ऐसा सोच रहे हैं तो उतना सोचने से पहले आप जो बात आप सोचिए अभी एक दो स्टेप वो कीजिए, देखिए गणित बन जाएगा। ठीक, आपको लग रहा है कि यहाँ रेशनलाइजेशन कर सकते हैं? यस सर, रेशनलाइजेशन कर सकते हैं सर, क्योंकि डिवाइड के फॉर्म में है तो रेशनलाइजेशन करना कोई दिक्कत नहीं है। यानी z is equal to अगर हम लोग बात करेंगे तो z equal to कैसे बनाएंगे, तो देखिएगा रूट अंडर यहाँ रहने दीजिए और लिखिएगा वन प्लस आई बटा में वन माइनस आई। तो हम लोग यहाँ पर जो है मल्टीप्लीकेशन का साइन देते हैं, एक मल्टीप्लीकेशन का साइन देते हैं और डिवाइड में ऊपर नीचे में देखिए डिनोमिनेटर का यूज करते हैं, तो वन प्लस आई से गुना करेंगे और ऊपर में भी वन प्लस आई से गुना करेंगे। ठीक, अब आप देख रहे होंगे तो अब आपको करना कुछ नहीं है, इसको आगे थोड़ा बढ़ा दीजिए, अब मल्टीप्लाई कीजिए बस। अब आप इसके बाद ठीक है आपका रास्ता खुलना शुरू होगा, बाद में देखा जाएगा क्या होगा, लेकिन पहले जितना जो प्रोसेस है करते हैं। आपको दिख रहा होगा वो A one plus I one plus I दो बार है, तो A plus B, A plus B का होल स्क्वायर के फॉर्म में चला जाएगा और नीचे A minus B into A plus B के फॉर्म में चला जाएगा। इजी है सर। तो ऊपर वाला तोड़िए, ए स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर, ठीक है, प्लस बी स्क्वायर यानी आई का स्क्वायर, ठीक है, plus two A B, two A का मान वन, बी का मान आई, तो टू आई हो जाएगा, ठीक, डिवाइडेड बाय नीचे में A square minus B square यानी वन का स्क्वायर, ठीक है, माइनस बी स्क्वायर आई का स्क्वायर। कितना आसान है, ठीक, बहुत आसान है क्वेश्चन। अब यहाँ से जेड बराबर निकालेंगे, फिर वही क्वेश्चन, रूट हटेगा कैसे सर, बाद में सोचा जाएगा, ठीक है, वो अंतिम स्टेप होता है। पहले देखिए आई स्क्वायर को आई स्क्वायर वन, सॉरी यहाँ पर है वन स्क्वायर है तो वन स्क्वायर रहने दीजिए, वन स्क्वायर का मान वन ही होगा, है ना। आई स्क्वायर का मान माइनस वन होता है तो यहाँ पर माइनस वन लिख देंगे, ठीक है, और प्लस टू आई है तो टू आई रहने देंगे, डिवाइडेड बाय, अब देखिए यहाँ हो गया वन का स्क्वायर और आई स्क्वायर का मान minus one, minus one minus one plus one, ठीक है। लीजिए सर, अब एक स्टेप के बाद हमारा आंसर आने लगेगा लग रहा है। चलिए तो ऊपर में देखिए plus one minus one cut जा रहा है, दोनों दोस्त बन करके बाजार की तरफ चल दिया, ठीक है, कट गया। अब बचा कौन आपके पास, सिर्फ टू आई बचा सर, ठीक है, डिवाइडेड बाय नीचे में वन प्लस वन टू बचा, हाँ सर टू टू भी खत्म हो गया लगता है हमको, ठीक है, हमको लग रहा है टू टू भी खत्म हो जाएगा। अब आपके सामने टू टू भी गायब, ठीक, टू टू भी गायब, हम्म, टू टू भी गायब।
अब चलिए देखिए यहाँ तक तो आ गए। अब आप कहिएगा सर यहाँ से इसको काट दीजिए तो अच्छा लगेगा, ये काट दीजिए, ठीक है, इसको काट दिए दो को दो। अब क्या बचा, जेड बराबर रूट अंडर आई बच गया। और सर टेंशन हो गया, ये तो बड़का टेंशन कर दिए सर आप। हमको लाना था ए प्लस बी आई के फॉर्म में, ऐसा तो आ ही नहीं रहा है, ठीक है। देखिए हमको भी रास्ता नहीं मालूम था और मैं रास्ता चलते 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 भटकते हुए यहाँ तक पहुंच गए। कभी कभी ऐसा होता है जब आप रास्ता चल रहे होते हैं, रास्ता मालूम नहीं होता है, तो भटकते भटकते कोई दूसरा रास्ता, बाद में एहसास होता नहीं रास्ता नहीं है, कोई दूसरा रास्ता अप्लाई करना होगा। चलिए आंसर सही है, आंसर में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन हमें क्वेश्चन कह रहा है ए प्लस बी आई के फॉर्म में लाना चाहिए, तो थोड़ा सा और थोड़ा ऊपर सोचते हैं और ऊपर से फिर दूसरा रास्ता अप्लाई करने का बात सोचते हैं, यहीं से आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ जो हम आपको दिखाए थे यहीं से आगे बढ़ते हैं, मतलब ये जो रास्ता है समझिए यहाँ से हम डाइवर्सन ले रहे हैं उधर, ठीक उस साइड की तरफ। डाइवर्सन कैसे ले रहे हैं देखिएगा कैसे। डाइवर्सन के लिए करना क्या है, अब आप देखिए यहाँ जेड बराबर अगर हम करें तो सर इसको रूट अंडर रहने दीजिए, और देखिए one plus I one plus I है, यहाँ हो जाएगा वन प्लस आई का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। हाँ सर ये तो सोचे ही नहीं थे हम लोग, ठीक। अच्छा one minus I one plus I है तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो नीचे वाला तो, तो टूटेगा ही उसी फॉर्मूला में, वन का स्क्वायर माइनस आई का स्क्वायर। चलिए सर अब देखिए इसको रूट को सेपरेट हम कर सकते हैं डिवाइड में, एकदम कर सकते हैं। अब नजर आ गया होगा, आप बोले हाँ सर ये तो सोचे ही नहीं थे हम लोग, हम भी ऐसे ही, हम भी नहीं सोचे थे। देखिए हमारा भी रास्ता भटक गया था, ठीक है, तो हम जानबूझ के रास्ता भटकवा दिए आपको ताकि आप भी मेरी तरह से भटकिए, उसके बाद वापिस आइए। ये बताना चाह रहे थे कि कैसे क्वेश्चन बनाया जाता है, ठीक। तो भटकने का मतलब ये नहीं कि आप क्वेश्चन नहीं बना पाते हैं, भटकने का मतलब ये हुआ कि जब हम क्वेश्चन बना रहे होते हैं तो पता नहीं होता है कि किस रास्ते से जाएं, तो जब बनाइएगा कॉपी कलम से तभी पता चलेगा कि हाँ हमें किस रास्ते पे जाना है। आइए इस रास्ते में यहाँ से हम लोग इस रास्ते को डाइवर्ट कर लिए, अब यहाँ से हमारा आंसर पहुंचने के कगार पे आ गया। अब आप गौर से देखेंगे तो ऐसा फील हो रहा है कि सर ये स्क्वायर और ये रूट कट जाएगा, ठीक है, यानी जेड बराबर ऊपर में क्या बच गया वन प्लस आई। अच्छा सर नीचे देखिए ना आई स्क्वायर है, तो आई स्क्वायर का मतलब हो गया minus one, minus minus plus one, plus one का मतलब हो गया plus one plus one plus two, यानी root under two. Root under two तो एक रियल नंबर है, हाँ जी रियल नंबर है, ठीक है, तो हमारे पास इमेजिनरी और रियल के फॉर्मेट में आ चुका है। हाँ दिखने लगा है sir, one by root under two अलग कर लेंगे और उसके बाद प्लस, ठीक है, one by root under two, ठीक है, इंटू आई हो गया। अब आप देख लीजिए इसको ए बोलते हैं और इसको आई बोलते हैं, इसको बी बोलते हैं। अब आपका ए प्लस बी आई के फॉर्मेट में आ चुका है, यानी आप, ठीक है, अपना आंसर ला चुके हैं। तो इसका मतलब अगर इस क्वेश्चन को हम इस रास्ते से ले जाएं देखिए यहाँ तक पहुँचे, ए प्लस बी आई में नहीं आया, ठीक है, इसका मतलब है आपका क्वेश्चन, ठीक है, कहीं ना कहीं गलती हुआ, ठीक। तो आप रास्ता यहाँ से बदले, तो हमें नहीं पता था कि कहाँ से कैसे ले जाना है, कहाँ से कैसे ले जाना है। तो आपको मैं ये बताना चाह रहा था कि जब तक कॉपी और कलम यूज नहीं कीजिएगा और आप सोचिएगा कि हम मुँह में सब बना लें, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसलिए अब आपको क्या करना है, कॉपी आपके पास होगा, ठीक है, आप इसको इस वाले रास्ते को बोलिए नहीं सर हम इधर नहीं जाएँगे और इसको हम लोग अब ऐसे काट देंगे, कट गया, खत्म। अब हम लोग फ्रेश कॉपी में यहाँ से यहाँ चलेंगे, ए प्लस बी आई के फॉर्मेट में आ गया और यही मेरा आंसर हो गया। चलिए तो नेक्स्ट लेक्चर में ऐसे ढेर सारे और क्वेश्चन हम लोग करेंगे, इस लेक्चर में इतने ही रखते हैं। Thank you.